यशोदोत्संग लालित की बात आ रही है, वहाँ पुष्टि भक्ति पुष्टि प्रपत्ति को रोल आ रहे है। अब ये देखो साधक, साधक को जो एक वो है कि हमें साधक क्या कर सके है, जो कर सके है साधना वो साधक है, जो साधना नहीं कर सके वो साधक नहीं है। ये कॉरस्पॉन्डिंग है पाछो वही तरह से अनेक धर्म यहाँ प्रकट हो रहे हैं। बात समझ में आई? यहाँ में से कौन सा स्वरूप, देखो एक बात ध्यान से समझो, जब अपन स्वरूप की बात कर रहे हैं तो अपन को यह सोचना पड़ेगा कि कौन से एपिस्टेमोलॉजी के कारण, एपिस्टेमोलॉजिकल तुम्हारे बायस के कारण तुमको कौन सा प्रमेय बुद्धि में पैलेटेबल लग रहे हो, कौन सा प्रमेय तुमको पैलेटेबल नहीं लग रहे हो, नहीं लग रहे हो वाकू वो साधन बताओगे ना तो तुम दुखी होगे और गिरिराजधर भी दुखी होएगा। और जाकू वो पैलेटेबल है अपनो स्वरूप को वाकू अवेयरनेस या ढंग की है। जैसे मोकुया में अवेयरनेस क्या है, ये अवेयरनेस है कि मैं पुष्टि संप्रदाय को हूं, मेरो वाकपति के द्वारा वर्ण भयो है, मैं वाकपति की वाणी से कमिटेड हूं, तो मुझको एक अपने स्वरूप को प्रबंध है, वो मुझको समझ में ही नहीं आ रहे हो, वो समझ में ही नहीं आवे। जैसे मैंने आपको बात बताई, अमेरिका से बहन आए, मुझसे कही कि आपके प्रवचन ऑनलाइन पे नियमित सुने, बहुत अच्छी बात है। बोले आपके प्रवचन सुने बिना आनंद ही नहीं आवे, और अच्छी बात है। ये ठाकुर जी के लिए सामग्री लाए कि तुम प्रवचन सुनो ना मेरा ऑनलाइन, तो बोले हाँ पर આટલું તો આપે અંગીકાર કરવું જ પડશે। कि धन्य प्रभु। चित्तोद्वेगम विधायापि हरिर्यद्यत् करिष्यति तथैव तस्य लीलेति मत्वा चिंताम धृतम त्यजेत। मैंने कि एक काम करो, ये तुम कोई को बांट दो। बोले हम कौन को बांटने जाएं, अब आप ही बांट दो। मतलब नहीं समझ आवे ना, क्या करे, कैसे समझे आदमी। रोज प्रवचन सुन रहे हैं, प्रवचन सुनने के बिना ऑनलाइन तो मजा नहीं आ रही है। और फिर पाछे या बात को उतना ही आग्रह है कि ये तो आपके ठाकुर जी के लिए खास अमेरिका से सामग्री लेके आए, इतना तो आप धरो, અમને કેવી રીતે આપ ના પાડી શકો? અરે ભાઈ સાંભળો છો શું, કાન છે કે કુવા?
રેડે જ જાઓ, કઈ ખબર જ ના પડે ક્યાં ગયું પાણી। પાછો સામગ્રી તૈયાર અમેરિકાથી હો, મેડ ઇન યુએસએ સામગ્રી। એ તો ઠીક है, બર્ગર નહીં लिया है, पिज्जा नहीं लिया है મેક્સિકન, કે ખાસ ઠાકોરજી માટે જ લાવ્યા છે। ક્યાં ક્યાં ધરવી, શું શું ધરવું नहीं समझ में आवे, क्योंकि स्वस्वरूप की अवेयरनेस नहीं है। बात ध्यान से समझो, अपने स्वरूप की अवेयरनेस होए, सुने आदमी, बोले भी, नहीं बोले ऐसे नहीं बोले, जैसे पोपट बोले ना, जय श्री कृष्ण सिखा दो जय श्री कृष्ण बोले, बाबू न जय पता है न श्री पता है न कृष्ण पता है, बोले सब पोपट। ऐसे बोले भी, सुने भी, समझे कि भाई नहीं समझे तो नहीं समझे आदमी, खोपड़ी खाली भपका भारी हो ही ना आदमी को। तो वाक्य कारण स्वस्वरूपार्थ वाको समझना पड़ेगा। और कैसे गुसाई जी महाप्रभु जी उनके स्वरूप को समझते थे, यह बात को मैंने आपको कल बताया कि जैसे वेश्या ने कही कि भाई मेरे यहाँ कौन सेवा करने आएगो, वो कहे अच्छा तू सेवा कियो कर, दूसरे को बोला कह दी तुम यहाँ की कॉपी मत करियो। उच्चावच नर नार, जो ये जो वेरिएशन है उनको समझ रहे हैं कि राजकाज में वाकू जोड़ने के लिए वाके क्या लिमिटेशन है या के क्या लिमिटेशन नहीं है। वो जो धनिक हतो वाकू कही कि तेरो चौका छू गयो, गरीब हतो वाकू कही ना ना कुछ नहीं छे, जा कर ले। ये जवादोनी नौका किनारे किनारे नहीं है, वहां में पूरी एक सिस्टम काम कर रही है, पूरी एक सिस्टम काम कर रही है, एक सिस्टमेटिक हायरार्की काम कर रही है कि कौन को स्वरूप क्या है, वाकु स्वरूप की वाकी अवेयरनेस क्या है, वह स्वरूप की अवेयरनेस के साथ वाकु कौन सा धर्म बतानो, वो धर्म बताने से गिरिराज धरण को भी टाप टल सके है और या को भी ताप टल सके। और वो नहीं स्वरूप बतायो तो गिरिराज धर तो परेशान से परेशान, वो तो खैर अपनी फोड़ेगो, पर अपन ज्यादा परेशान हो जाएंगे क्योंकि अपन अपनी फिर फोड़ नहीं पाते हुए। वो तो अपनी कैसे भी फोड़ ले, अपन अपनी फोड़ नहीं पाते हुए, अपनी लिमिटेशन ये है। या लिए मैंने कल आपको बताई कि ऐसा बच्चा छीछी करे और तुरंत मरे भाई उंदरा की तरह लटका के पड़ोस में छोड़ कर तुम्हारा बाला के जरा छीछी करी छे, ऐसे बा, बा मरी नहीं और ठाकुर जी को पधरायो हवेली में जाओ, मरी नहीं बात, क्यों तुम्हारे को अपना ठाकुर जी अपना नहीं लग रहे हो? अवेयरनेस नहीं है।
बा ने हीरा की बूटी छोड़ी हो ना, हवेली में पधरा रहे हो कोई? कोई पधरा रहे हो हवेली में? हम लोग तो बैठे हुए हैं, लाओ लाओ लाओ, बैठे हुए हैं हो, एक लाओगे तो दो मांगेंगे ध्यान के दिन, वो कोई नहीं पधरावे। ठाकुर जी को तुरंत हवेली में। બા બાની જેટલી સેવામાં થતી નથી, કેમ કે ઠાકોરજી આપણા લાગતા નથી. હીરાની બુટી બા મરી ગઈ તોય આપણી લાગે છે. બ્યુટી બાકી છે કે બા તો મરી ગઈ પણ હીરાની બુટી ભલે ને મરી ગઈ બા છે તો આપણે. ये लफड़ा है। तो हर एक की जो अवेयरनेस है वहां में बहुत अंतर है, बहुत अंतर है। और वाकी जाकी जो अवेयरनेस नहीं है, सेल्फ अवेयरनेस, वाकू वो धर्म अपन बताएंगे वो दुखी ज्यादा होएगो। प्रभु को परिश्रम की बात तो बाद में कभी सोच ली जाएगी, पहले वो दुखी हो जाएगा, वाके कारण संप्रदाय कितना नष्ट होएगो ये तो सोचो। स्वस्वरूपार्थे प्रोजिया प्रयोजिया कृत हुता जे संसार, वो जा लेवल पे है जो कुछ कर सके है। कोई को मने इतना कह दिया कि ब्रह्म संबंध को मंत्र लिख के पधरा दियो कि याकू भोग धर के लो। अब देखो थियोरेटिकली सोचो बात, गवर्नमेंट सर्विस में है, ठाकुर जी की सेवा कब करेगो, कैसे करेगो, हाँ कैसे सेवा करेगो, पर वाकू कैसे ओरिएंटेशन बनानो राजकाज में जोड़ने को, कि वाकू वो रिमाइंडर तो रहेगो ना कि सब कुछ मेरो है, ये नौकरी भी मेरी जो है गवर्नमेंट की, वो आपको समर्पित है। जाकू महाप्रभु जी कह रहे हैं सर्वम समर्पितम भक्त्या कृतार्थोसी सुखी भव। जबरदस्ती आपको सेवा नहीं बताई है, कोई को अष्टाक्षर जपने की कह दी, या वार्ता पढ़ोगे तो एक को कह दिए कि तू व्रज की यात्रा करो कर, मैं इतने में आ गए हो। वो व्रज की यात्रा से महाप्रभु जी ने बताया है कि तीर्थ जो है वो यज्ञास तीर्थानि हरिणा समाकृता सर्वेशाम वर्णिनाम, कोई भी वर्ण को है, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य, तीर्थ और यज्ञ इक्वली पावन कर रही हैं। तो कौन को क्या बतानो समझे बिना सबको यात्रा में ले जानो, वीआईपी के टेंट बना के, समझे बिना सबको सेवा के मनोरथ करवाने, समझे बिना सबको भागवत कथा में लगा देने, भाई सत्यानाश हो जाएगा।
बात समझ में आ रही है ना? वह को स्वरूप समझो क्या है, वह स्वरूप के अंतर्गत वो कौन सी तरह की, की राजकाज में जुड़ सके है, कौन सी हेरारकी, वो एमपी बनेगो कि मैं मार्शल बनेगो कि वॉचमैन बनेगो डेमोक्रेसी में, वो जुडिशियरी में जो जज बनेगो कैसे रजिस्ट्रार बनेगो, कैसे वो कारकुन बनेगो, लेजिस्लेटिव में वो क्या बनेगो कि ब्यूरोक्रेसी में वो क्या बनेगो, माने A grade, B grade, C grade को गवर्नमेंट सर्वेंट बनेगो कि सेक्रेटरी बनेगो कि मिनिस्टर बनेगो कि प्रेसिडेंट बनेगो। ये सारो अपने को सेंस नहीं है और जबरदस्ती अपन अपॉइंटमेंट कर रहे हैं भलते को भलते ठिकाने, फिर अपन रोए कि अब हमारा कोई सुने नहीं है। तो सुनेगो कहाँ से तुम्हारो? अपॉइंटमेंट कौन ने किया हुआ को? फिर अपन फेसबुक पे रहे कि अब हमारा कोई नहीं सुन रहे, तो सुनेगो काय को? तुमने अपॉइंट क्यों कियो? अनधिकारी को अपॉइंट कियो या लिए रोवे? अब बहुत परिश्रम हो रहे हो ठाकुर जी का, तो परिश्रम तो हो गई ना, क्योंकि तुमने राजकाज में नहीं जोड़े है, जो आए हो वाकू कोटा सिस्टम से जोड़ दिया, आपको खुद को नहीं पता है कि वो क्या है, तुमको नहीं पता है कि वो क्या है। अब वो तो फिर तो कुछ भी करेगा ना काम। संस्कृत में बहुत पंच प-, माने पंचतंत्र में अच्छी स्टोरी आवे कि तीन बेवकूफ बालकन को गुरुजी ने कह दिया कि जाओ पढ़ लिए जाओ। तो जैसे ही घर गुरुजी के आश्रम से बाहर निकले, अचानक चार रास्ता आ गए। तो उन्होंने कहा अब गुरुजी ने क्या बात कही थी, तो एक को याद आई कि जब चार रास्ता फट जाए तो महाजनो ये न गतस्य पंथ। महाजन को अर्थ वहाँ आइडियल पर-, पर्सन है, महाजन को एक मतलब बनिया भी हुआ है, तो जो बनिया जा रहे तो पीछे पीछे गए। बड़ी देर बनिया के पीछे चले, बनिया घर में घुस गए हो। उन्होंने कहा अब कहाँ जानो? तो उन्होंने कही कि निकालो फिर कंसल्ट करो गुरुजी क्या पढ़ा रहे थे। तो उनने कही कैसो गुरुजी ने पढ़ाया कि धर्मस्य त्वरिता गति, धर्म बहुत तेज चले। एक ऊंट तेज चल के जा रहे तो उन्होंने कही शायद यही धर्म होगा, पकड़ो या की टांग, और टांग पकड़ के सब लटक गए। ऊंट ने लात मारी से जाके तालाब में गिरे। अरे वाने कि ये क्या हो गया, अपन ने धर्म पकड़े और तालाब में कैसे गिर गए? अधर्म तो पकड़े नहीं, गुरुजी ने तो कही थी धर्म से त्वरिता गति। उन्होंने कही भूल जाओ बात, सर्वनाशे समुत्पन्ने अर्धम त्यजति पंडित, ये पूरो डूब रहा को गर्दन काट के सामने रख लो। <laughs> नहीं समझे तो ऐसी कथाएं पंचतंत्र की प्रकट हुए हैं। फिर अपन रोए वहां का फायदा क्या? It's interesting story, fable. Have you ever heard? You must keep in your mind.
सो या तरह से स्वस्वरूप वाकु समझाना पड़ेगा। केवल इंस्ट्रक्शन काम नहीं आवे, जब भी अपन इंस्ट्रक्शन कुछ दें तो वो इंस्ट्रक्शन के या तरीके के मिस इंटरप्रिटेशन हो सके हैं। या लिए अपन ने ये साधक या साधन के जो स्वस्वरूप है वहां की अवेयरनेस कहां की है। देखो विद इन एक बॉडी एक बात बताऊं आपको, ध्यान से समझो। आखी बॉडी अपनी है, माथा से लेके पैर तक हर जगह के चमड़ी की सेंसिटिविटी अलग अलग है। बाल की कुछ अलग है, यहां की कुछ अलग है, यहां की कुछ अलग है, हाथ की कुछ अलग है, यहां की कुछ अलग है, यहां की कुछ अलग है, पैर की कुछ अलग है। सब जगह की आंख के भीतर की सेंसिटिविटी अलग है, कान के अंदर की चमड़ी की सेंसिटिविटी कितनी, थोड़ा कान में करो कुछ सली, पता चलेगा कि कितनी तकलीफ दे हो जाए वो। क्यों यहां सली करने से नहीं तकलीफ हो वो कोई अलग चमड़ी है? वो क्या वही चमड़ी है? आंख के भीतर भी ये वही चमड़ी है, कोई दूसरी चमड़ी नहीं है, पर हर जगह की चमड़ी की सेंसिटिविटी अलग अलग है। बाकी सेल्फ अवेयरनेस कि कौन सी चीज को टच मैं एक्सेप्ट करूं हूं, कौन सी चीज को टच मैं एक्सेप्ट नहीं करूं हूं। जैसे वो अपने यहाँ साबु हुए ना, साबु से अपन यो नहा लें या चमड़ी को कुछ आपत्ति नहीं आए, थोड़ा सा आंख में डालो, देखो मजा आएगा। क्यों मजा आवे? तो आंख की चमड़ी वो आपको एक्सेप्ट नहीं कर रहा है कि भाई ये मुझको सफाई या तरीके की सफाई नहीं चाहिए, होएगी तुम्हारी सफाई। ये सफाई आंख की सफाई साबु से नहीं हो सके। ख्याल में है ना, आंख की सफाई के लिए आंख कोई जा चीज को एक्सेप्ट करती हो वासु आंख की सफाई हो सके। अपन कहें कि साबु कितनी अच्छी चीज है, हम बहुत कीमती अमेरिका से साबु खास लाए, आंख में साबु कर रहे हैं, तो नहीं एक्सेप्ट करेगा। ध्यान से समझो, हर चीज की अलग अलग सेंसिटिव, बॉडी के हर पार्ट की हो, एवरी स्क्वायर इंच पार्ट में बॉडी की सेंसिटिविटी कितनी अलग है, वाको कभी तुम खाली माप के देखोगे ना तो पता चलेगा, हर जगह अलग है। जैसे कोई अपने को यहां पेट पे हाथ लगावे ना तो गुलगुली होएगी कि नहीं होएगी? माथे पे हाथ लगाए गुलगुली नहीं होगी। एक ठिकाने घर में गए, वहां ऐसा होता कि शरीर कोई दूसरो कपड़ा से अपनो टुआल पहुंचे, तो आने पहुंचना शुरू किया, मुझको हंसी आने लग गई। मैंने कि भाई क्या हो रहे हो, मुझको हंसी आ रही है। उनकी क्यों हंसी आ रही है? भाई मैंने कभी आज तक पूछवाया नहीं कोई सो अपना शरीर, तुम शरीर पहुंचो तो गुदगुदी हो। अब क्यों? सेंसिटिविटी अलग है। गुलगुली की भी तुम बात देखो, हर जगह गुलगुली नहीं हुआ है। हो बॉडी के कुछ पार्ट्स ऐसे हैं कि जहाँ अपन करें तो गुलगुली होवे, बाकी सब जगह गुलगुली नहीं होवे, तो हर जगह की सेंसिटिविटी अलग है। ऐसे ये एक पूरी बॉडी है, ये भी एक पूरी बॉडी है, वाकू कहाँ क्या चुभ रहे है, कहाँ क्या गुलगुली पैदा कर रहे है, कहाँ का सुखद हो रहे है, कहाँ क्या दुखद हो रहे है, वो स्वस्वरूपार्थे प्रो प्रयोजिया कृत हुता से संसार राज काजे पर जहाँ जो कर सकते हो। जैसे एक बात समझो कि दांत साफ करना है तो अपन ब्रश करें, ऐसे आँख साफ में ब्रश तो नहीं करेंगे ना, लेकिन कर रहे हैं, कभी होएगी आँख साफ? क्यों नहीं होएगी? दांत साफ होवे तो आँख क्यों नहीं साफ होवे? भाई नहीं होवे, समझो बात धीरज से। तो वो जो एस्पेक्ट है बॉडी को, वह को क्या एस्पेक्ट है, वह स्वरूप की तुम्हारी कैसी अवेयरनेस है, वह स्वरूप की तुमको क्या अवेयरनेस है, और अपनी खुद की तुमको कैसी अवेयरनेस है, उन दोनों को जब तक अपन ने कोरिलेशन नहीं खोजो ना, वाके पहले धर्म को निर्धारण नहीं हो सके। जैसे कृष्ण को, मैं एक बात ध्यान से समझो कि कृष्ण को यशोदोत संग लालित जाकू अपन कह रहे हैं, वाकू अपन ने ठाकुर जी मान्यो घर को, ब्रह्म नहीं मान्यो, तो वो अवेयरनेस तुम वाके बारे में वापर नहीं सकोगे। तो ये वाकपति की वाणी के अनुसार वाको कोई एक एस्पेक्ट जो है वो खंडित हो रहे है, खंडित हो रहे है। वाको जो परमात्मा होने को एस्पेक्ट है वो तुमको नई अवेयरनेस में आ रहे है, और तुमने सेवा शुरू करी, वो तो या तरीके को शरीर है हाँ वाको, या तरीके के वाके शरीर में कहीं वाको चुभ रहे है, कहीं गुलगुली हो रही है, कहीं सुख हो रहे है, कहीं दुख हो रहे है, कहीं हाथ लगाते ही रोएगो, कहीं हाथ लगाते ही हंसेगो। आयो ख्याल में? अभी यूट्यूब में वह वक्त मैंने दिखाया था ना कि माँ खुर्राटा ले रही है और बच्चा रो रहे है। अब माँ खुर्राटा ले रही है, बच्चा रोवे, भाई रोवे, वह कुछ पता नहीं चल रहा कि हो क्या रहे हो ये लफड़ा। तो यह बात को समझो कि हर एक को जो स्वस्वरूप है वाको वाको अवेयरनेस है, और जब अपन कोई के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं तो सिर्फ तुम्हारी सेल्फ अवेयरनेस ही काम नहीं आएगी। जाके साथ इंटरेक्ट कर रहे हो, वाकी अवेयरनेस क्या है? प्रमेय की वाकी अवेयरनेस और तुम्हारी अवेयरनेस के जोड़ा मेला मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं? नहीं मिल रहे हैं तो तोसों सेवा नहीं निभेगी, ताते तो को ब्रह्म संबंध नहीं दे तो। सिद्धांत ये है। बात समझ आई? ये आखो फॉर्मेट है और या फॉर्मेट के कारण जो है वो अनेक धर्म कहा प्रभु जी है। ये मल्टीपल लेवल पे, कोई या लेवल पे धर्म कहें, कोई या लेवल पे धर्म कहें, कोई या लेवल पे धर्म कहें, कोई या लेवल पे धर्म कहें। कुछ धर्म अपने यहाँ, यही लिए एक बात ध्यान समझो कि जो अपने यहाँ प्रेमात्मिका सेवा है, बाकी एक एक बाकी एक पर्सपेक्टिव देखो कितना मीठो पर्सपेक्टिव है दादा भाई। जो प्रेमात्मिका सेवा है वह हमें क्या कह रहे हैं? सेवायाम लौकिकी रीति स्नेहस्तत्र नियामक। पर्सपेक्टिव वो है, सेवा कयाम लौकिकी रीति स्नेहस्तत्र नियामक। अब यदि सेवायाम लौकिकी रीति स्नेहस्तत्र नियामक, तो लौकिकी रीति में घंटा कब बजावे, शंख कब बजावे, पंचामृत से कब स्नान करें? बच्चा को एक दिन कराओ पंचामृत स्नान, भाग जाएगा, पास नहीं आएगा तुम्हारे। ख्याल में आयो? आरती उतारो बच्चा के सामने, घंटन ढन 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 ढन, बच्चा रोएगो कि क्या मैंने क्या गुनाह किया, कि स्कूल छूट गई, कि स्कूल आ गई पाछी, क्यों घंटा बजा रहे हो तुम व्यर्थ में? क्यों घंटा बजा रहे हैं? क्योंकि वो यशोदत्त संग लालित नहीं है, भगवान भी है। वाकु भगवान के नित्य सेवा में लौकिकी रीति है, और जब जब निमित्त खड़ो हो रहे हो वाकु भगवान तरीके रिकॉग्नाइज करने को, तब तब वाके सामने वाकु भगवान के तरीके ट्रीट करो, तब वो सेटिस्फाइड होएगो, नहीं तो वो सेटिस्फाइड नहीं होएगो। अनेक धर्म कहा प्रभु जी है निगम ने अनुसार। गिरिराज धरनो टाप टाल्यो लक्ष्मण सुत। अब तुम घंटा भी बजा रहे हो, शंख भी बजा रहे हो, माला भी धरा रहे हो, तुलसी भी समर्प रहे हो, शंखोदक भी कर रहे हो, सब पूजा को ताम झाम कर रहे हो, सारे उत्सव भी माने पूजा या श्रवणादि भी, ये जो भगवान होने के वाक्य जो एस्पेक्ट में, वाक्य स्वरूप के एस्पेक्ट में तुम ये सारे काम कर रहे हो, पर यदि तुमको परमात्मा रति नहीं है, शरणागति के भाव से नहीं कर रहे हो, आत्मरति के भाव से नहीं कर रहे हो, तो वो सारो कर्मकांड हो जाएगा, और कर्मकांड हो जाएगा ठाकुर जी लात मारा है वाकू, नहीं खरो खाना जा, वो तुमको देनो कैसे है? अब ये देखो एक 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 एक, एक कॉम्प्लिकेटेड अवेयरनेस है वाकी। यहां वो मावड़िया नहीं है वो। कल मैंने आपको मावड़िया की बात बताई थी, यहां आप वो मावड़िया नहीं रहे हो, वो श्री वल्लभोत संग लालित, श्री विठ्ठलोत संग लालित है, चाकी कुछ रिक्वायरमेंट है, और वाकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से यशोदा को पता भी नहीं है तो कि भगवान है कि नहीं, यशोदा को पता भी नहीं है तो कि परमात्मा है कि नहीं, यशोदा को पता भी नहीं है तो आपको भगवान पनो दिखायो ना भगवान ने, तो आने भूत प्राथा समझी।
पर क्यों वो निभ गई वाकी? क्योंकि लीला श्री पुरुषोत्तम स्वतंत्र क्रीड़ा, वो स्वतंत्र क्रीड़ा वहाँ प्रभु कर रहे हो तो करके उनने वहाँ निभा ली। यहाँ स्वतंत्र क्रीड़ा है नहीं, प्रमाण पंथा क्रीड़ा है। प्रमाण पंथा क्रीड़ा होने सु प्रमाण सु जो जो वाके पहलू हैं, उन पहलू में सु वाको स्वरूप तुमको समझना पड़ेगा, कॉरस्पॉन्डिंग तुम्हारो स्वरूप क्या है वाको रिस्पॉन्स दे सके कि नहीं दे सके। जब तुम्हारे दोनों के वाक्य ये जोड़ा मेला मिलते हो तो ही वो सेवा को क्रम आ सके, नहीं तो आ ही नहीं सके, करोगे तो दुखी होगे। जैसे सामान्य बात समझो, यात्रा या वार्ता को हर वक्त मैं एक उदाहरण दूँ कि जब वाने बाल भाव से सेवा करी तो ठाकुर जी ने कही बिल्ली को डर लगे, वाने कही तो राक्षस मारे तब क्यों नहीं डर लगे? उन्होंने कही जा बाहर में जा, फिर कोई डर नहीं लगे। नक्की तुमको करना है ना, वो तो मल्टीपल फैसेट है वाके, कौन से फैसेट्स को तुमको सेवा करनी है? वाको भगवान होने के फैसेट की यदि सेवा करनी है, जा फैसेट से वाने राक्षस मारे, वाको तुम्हारे सेवा की गरज नहीं है। माइंड it, तुम्हारे सेवा की गरज वाको कब है? जब यशोदत्त संग लालित समझ रहे हो तब वाको डर लग रहे हो। भगवान होने की कैपेसिटी में वाकू डर लगे नहीं और वो तुम्हारे सामने कंप्लेंट नहीं करेगा कि मुझको डर लग रहे हो। तो ये वाकी एक अलग कैपेसिटी है, वाको एक स्वरूप है, वाके कॉरस्पॉन्डिंग तुम्हारा स्वरूप है कि नहीं? तुम्हारा स्वरूप है, रेसिप्रोकेट कर रहे हो वाकू तो वह वह एक्सटेंट तक जाओ, नहीं तो वह एक्सटेंट तक जाने की जरूरत नहीं है। अनेक धर्म कया प्रभु जी ये निगमन अनुसार। ये जो ब्रह्म ज्ञान है, क्यों ब्रह्म ज्ञान? अल्टीमेटली तुम्हारे भीतर वो नित्य है, ये नैमित्तिक है, परमात्मा को जो रति है वो सारे कामना को मूलक है। क्योंकि महाप्रभु जी ये बात समझावें कि जितनी कामनाएँ हैं अपने को, नवारे सर्वस्य कामाय सर्वम प्रियम भवति, नवारे भार्यायै कामाय भार्या प्रिया भवति, नवारे पुत्रस्य कामाय पुत्र प्रियो भवति, आत्मनस्तु कामाय पुत्र प्रियो भवति। आत्मरति को जो है वो सारे काम के भीतर अपनी आत्मरति जो है वो डायनेमा की तरह काम कर रही है, वो डायनेमा की तरह काम कर रही है। जो काम्य कर्म है अपनो, माने जा वक्त तुम ये डिजायर कर रहे हो कि मुझको भगवत सेवा करनी है जो महाप्रभु जी के हिसाब से, वह वक्त तुम्हारी वो कामना आत्मरति से प्रेरित है तो तो सेवा अच्छी तरह के। और तुम्हारी कामना ही खुद ये करिए कि आज धंधा चले, आज शादी हो जाए, आज दुकान लग जाए, ये हो जाए, तो वो आत्मरति की कामना नहीं है, विषय रति की कामना है। आत्मरति मूलक कामना नहीं हो के विषय रति मूलक कामना है। और वह विषय रति मूलक कामना के कारण वह को जो पारमात्मिक एस्पेक्ट है वह को तुम्हारे साथ रेसिप्रोकेशन निभेगा नहीं करके वो कहे कि भाई मत करो, मत करो। क्यों? क्योंकि यदि तुम निरंतर सेवा कर रहे हो और विक्षेप हो रहे हो है इन कामनान के कारण, तो विग्रह कर्षितानि इंद्रियाणि विक्षेपम जनयन्ति। जबरदस्ती कोई घोड़ा को चलाओगे, जबरदस्ती लगाम तान तान के घोड़ा को चलाओगे, घोड़ा तुमको अपने पे ढोएगो नहीं, नीचे पटकेगो। ऐसे ये भक्ति तुमको नीचे पटकेगी जब तुम वाकू घोड़ा समझ के जबरदस्ती हंटर मार के चला रहे हो। हंटर मार के भगवत भक्ति नहीं चल सके है, हंटर मार के घोड़ा नहीं चले तो भक्ति कहां से चलेगी? ये बात तो समझो। शेर भी कभी सर्कस को जोर को हंटर लग जाए ना, खा जाए मारने वाले को। वो उतनी देर को हंटर सहन करे जितनी वाकू आदत बचपन से दीवा रखी हो, उतनी हंटर वो सहन कर ले। वाके बागा जोर से हंटर मार दो ना तो शेर भी सर्कस वाले को खा जाए, क्योंकि वाकू पता है, वाकू पता है कि कितना मुको सहन करना है, कितना मुको सहन नहीं करना है। जा वक्त डोकरी ने कही कि तेने मोको जीवायो, शेर भग गए हो, नदारत भाग गयो। गुजराती में कहते पूंछड़ी उठावी ने भागी गया, ठाकुर जी पूंछड़ी उठा के भाग गए कि भाई ये, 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 ये कौन को कह रही है जीवायो? जीवायो कह कौन को रही है? भागो यहां से। ये आखिरी सिस्टम है। तो वो अपने को समझना पड़ेगा कि या के जो प्रभेद हैं प्रमेय के, वो प्रमेय के प्रभेद में कौन से एस्पेक्ट की तुमको अवेयरनेस है और वाकई कॉरस्पॉन्डिंग तुमको तुम्हारी अवेयरनेस कैसी है। और जैसे आप कह रहे हो ना कि मुझको नहीं पता है, गुरु ने बतायो, तो भाई पेशेंट को कब पता हुआ है कि कौन सी दवा है और कौन सा रोग है? ये रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन की है? डॉक्टर की। को बराबर डायग्नाइज करे, वो बाकायदा आपको मैंने मेडिकल चेकअप करे और वाकई बाद कोई मेडिसिन प्रिस्क्राइब करे। ये तो नहीं कि जो आया सो दवा सबकी दे दें। अगर दांत दुख रहे हो तो दांत निकाल लिए, तो आंख दुख रही है तो आंख भी निकाल लियो, ऐसे दवा होवे का सर्जरी। बहुत दांत दुख रही है, बोले आंख दांत निकालो, बोले आंख दुख रही है आंख भी निकाल लो। अरे दिल दुख रहे तो कल दिल भी निकाल लोगे। या इलाज को कब तक सामना करना आदमी के? बात समझ में आई ना? तो वो अनेक धर्म वाह एंगल से कहे गए हैं, अनेक धर्म कहा प्रभु जी निगम ने अनुसार। वह तरह से जब सेवा करेंगे ना तो गिरिराज धरनो ताप टाल्यो श्री लक्ष्मण सुत निर्धार। ये आखो एक सिस्टम है और या सिस्टम के तहत जब अपन देखें ना तो कुछ फल की जो बात बताई है ब्रह्म के मूल में दो भेद हैं, या तो लीला या स्वरूप, दूसरों कोई वहां में भेद ही नहीं है। एक भेद है एको हम, दूसरा भेद है बहुश्याम। बहुश्याम जो है वो वाको लीला भेद है और एको हम वाको स्वरूपा भेद है। तो ब्रह्म के जो सर्कल है, इनर मोस्ट सर्कल, वहां में या तो लीला है या स्वरूप है। या ब्रह्म के तरफ तुम प्रयाण ही नहीं कर सको, क्योंकि ब्रह्म में ही तो हो तुम, जो कुछ हो खुद ब्रह्म हो। ब्रह्म के तरफ प्रयाण थियोरेटिकली पॉसिबल नहीं है। जैसे अपन बंबई से दिल्ली जा सके, पृथ्वी पे पृथ्वी से पृथ्वी पे आ सके, जहां भी है वहां पृथ्वी पे ही तो है ना। ऐसे ब्रह्म में से बाहर निकले नहीं जा सके, ऐसे ब्रह्म तक जायो भी नहीं जा सके। ब्रह्म से बाहर निकले तो ब्रह्म तक जावे ना। तो वह तो या तो तुम वाके लीला के पार्ट हो या स्वरूप के पार्ट हो। मतलब जा वखत तुम संसार में हो वा वखत वाके लीला के पार्ट हो, और जा वखत मुक्त हो वा वखत वाके स्वरूप के पार्ट हो। तड़फड़ में सारी बात हो गई ना। तुम वाके पार्ट हो, या तो लीला के या तो स्वरूप के। लीला के पार्ट हो तो तुम या तो संसार में हो या भक्ति में हो, स्वरूप में के पार्ट हो तो मुक्त हो, दूसरे तो कुछ है ही नहीं। पर परमात्मा के तरफ अंतर्मुख प्रयाण हो सके है। परांची खानी व्यतीर्णोत स्वयंभू तस्मात् पराक पश्यति नांतरात्मन कश्चित धीर प्रत्यगात्मानमैक्षत आवृत्त चक्षु अमृतत्व मिच्छन। इंट्रोस्पेक्शन के प्रोसेस से तुम अपने भीतर जा सको हो, उतने भी भीतर जा सको हो कि जितनी भीतर तुमको परमात्मा मिल सके। ये विपश्यना इंट्रोस्पेक्शन के लेवल से अपने भीतर अपने को यात्रा करावे, पर वेदांत जो है वासु भी भीतर रहो भयो, आत्मा के भी भीतर रहो भयो, परमात्मा तक अपने को अंतर अंतर्मुखी यात्रा करावे, प्रयाण करावे है। और ये जो भगवान है परमात्मा के बाद, वहां में सालोक्य आदि सारी मुक्ति के प्रकार हैं। समझ में आई?
परमात्मा में क्या सालोक्य मुक्ति होगी? परमात्मा तो तुमको लोक बना के बैठे हुए है। परमात्मा तुम्हारे आत्मलोक में है। यदि आत्मा तुम्हारा लोक है तो वाके भीतर परमात्मा रह रहे हो। तो परमात्मा के साथ सालोक्य नहीं हो सके, परमात्मा के साथ सारूप्य नहीं हो सके, क्योंकि तुम परमात्मा, तुम आत्मा हो तो तुम परमात्मा हो ही नहीं सको। सामीप्य ऑलरेडी है, है वो पता कौन को चल रही है? सहैव संतम न विजानन्ति देवा इंद्रस्यात्मानं बहुधा चरंतम यमंतः प्रविष्टम कवयो वदन्ति। वो तुम्हारे भीतर बैठे हुए है, वो तुमको पता ही नहीं है कि भीतर बैठे हुए है। तो वाकई सा पास तुम पहुंचोगे कैसे? पर सालोक्य, साष्टि, सामीप्य, सारूप्य वगैरह जितने भी फॉर्मेट हैं, यही लिए बात देखो, कोई न कोई भगवान के रूप के साथ कही गई जाती बातें, चाहे પછી शिव के साथ होए, कि चाहे विष्णु के साथ होए, चाहे देवी के साथ होए, कि गणपति के साथ होए, कि अल्लाह के साथ होए, कि गॉड के यहोवा के साथ होए, कोई न कोई भगवान को जो रूप है वह के साथ एसोसिएटेड ये कल्पनाएं हैं कि सालोक्य, साष्टि, सामीप्य, सारूप्य, एकत्व करके वो जो है वो ऊर्ध्वमुख प्रयाण है, जो मैंने कल बताया। तो डायमेंशन वाइज वो तुम्हारा अपवर्ड अप्रोच है, आई लेवल को अप्रोच नहीं है। और ये जो यशोदोत्संग लालित है वो तुम्हारा आई लेवल को अप्रोच में है। वहां में आई लेवल को जो अप्रोच है वहां में महाप्रभु जी तुमको ये समझा रहे हैं अलौकिक सामर्थ्य। तुम भले आज वाकू धातु की, पत्थर की, कागज की हकीकत समझते हो, और धातु की, पत्थर की, कागज की हकीकत शायद तुम्हारे लिए वर्चुअल रियलिटी होए। कमिंग टू योर पॉइंट, शायद तुम्हारे लिए वर्चुअल रियलिटी होए, रियलिटी नहीं होए।
वाकु शायद ब्रह्म माननो, भगवान माननो, परमात्मा या भगवान माननो, शायद तुम्हारी साइनेस्थेसिस होए, साइनेस्थेटिक एक्सपीरियंस होए कि तुम देख रहे हो पत्थर, धातु और कागज को, और तुम कल्पना कर रहे हो कि वह सो गोलोक को वैकुंठ नायक है और ऐसे कैलाश को शिवजी है और ये है और वो है और वो ब्रज को जो है वो रसिया, वो ब्रज रसिया वाले मारे मन वसिया वो है। अरे भाई, पर वसिया के रसिया जो भी कुछ होए तो तुमको, तुमको समझ में आ रहे हैं कि नहीं कि साइनेस्थेसिया है, ये आखो इश्यू है। अब क्योंकि जैसे आपने कही कि गुरुजी ने कह दिया है तो कर रहे हैं, कोलू के बैल की तरह सेवा। कोलू के बैल को बांध दे ना, कोलू को बैल समझे, घाणी को बैल, घूमतो ही रहे, घूमतो ही रहे, घूमतो ही रहे, वो तिल को तेल निकल जाए तब भी घूमतो रहे। <laughs> गोल घुमा के छोड़ दियो, गरीब को जाए कहाँ, कंटाला निकालने के लिए करे ना, घूमे। ऐसे अपने को कुछ काम नहीं है करके कंटाला रहे हो करके कर रहे हैं सेवा, लगे हुए हैं कोलू के बेल की तरह। वो सहज संभव है, पर सवाल ये है कि यदि अपन को परमात्मा रति है, है तो है, नहीं है तो नहीं है, थोड़ा नंगो होना पड़ेगा हमें। एक दूसरे को चीट करने से काम नहीं चलेगा, थोड़ी सी दिल की नंगाई लानी पड़ेगी कि है कि नहीं है तो या कुछ तुम कॉप अप कर सकोगे, नहीं है तो कॉप अप नहीं हो पाएगा। कहीं ना कहीं अपने साथ कुछ फ्रॉड हो गया है। महाप्रभु जी ने यह शर्त पहले लगा दी है कि मूर्ति पूजन क्यों करना है, साकार व्यापकत्वाच्च मंत्रस्यापि विधानत। साकार व्यापकत्व सु ब्रह्म लाए, मंत्रस्यापि विधानत सु भगवान लाए। और या में सारी आत्मरति है, आत्मरति काम कर रही है। भगवान ने आत्मरति सबको बांटी है। यत्रैव प्रीणाति तत्रैव सुखम अनुभवति, माने यत्र न प्रीणाति तत्र सुखम न अनुभवति। ये जो आपको सेटअप महाप्रभु जी ने बताया है कि भक्ति में भी तुम्हारो प्रेम मूल है। एक अल्लल टप्पू लोग निरंतर क्या सोच रहे हैं, मैं पानी पानी हुए हो, સાંભળો છો તો કહું ત્યાં તો થાય पानी पानी रे। <laughs> ऐसे पानी पानी होते हैं कि राधा अधर सुधा बिना पियू ने बीजू ते कहीं ना, अरे पानी पानी हो जाए, ओ राधा अधर। राधा को स्वरूप क्या है वो तो समझे नहीं तुम। राधा वाकी आत्मरति है, राधा वाकी आत्मरति है, महाप्रभु जी ने ये एकदम दो टूक खुलासा करके रखो है, विषय रति नहीं है राधा। तो राधा अधर सुधा बिना पीयू ने बीजू ते काई ना हो भावे और तुम व्यर्थ में पानी हो रहे हो। ब्लू फिल्म देख देख के वहां वो बात ही नहीं है। वहां वो महाप्रभु जी जो बात समझाना चाह रहे हैं कि वह को आत्मरति के अलावा कोई चीज नहीं भावे है। और जहां यशोदा जी ने जब उनको भोग धरने के लिए कही, वो यशोदा भक्ति है। तो मातानु मन रंजवा प्रभु आरोग्या बहु स्वादे जी, तो वो तो मैनेज कर रहा है कि वाकु आत्मरति के अलावा कुछ भी नहीं चाहिए है, पर यदि तुम भक्ति से कुछ दे रहे हो, तदहम भक्त्युपहृतम अश्नामि प्रयतात्मना पत्रम पुष्पम फलं तोयम यो मे भक्त्या प्रयच्छति तदहम भक्त्युपहृतम। अपने को व्यर्थ में पानी छूट रहे हो क्या? आहा, राधा अधर सुधा बिना पीने बीजे ते काई ना भाई, अरे काय को पानी छोड़ रहे हो यार, खोटी बात। राधा को स्वरूप क्या बताया है महाप्रभु जी ने, वो तो देखो आत्मरति है राधा। सारो शास्त्र, एक शास्त्र नहीं हो, मल्टीपल पुराण यह बात को कह रहे हैं कि राधा वाकी आत्मरति है और वो आत्मरति साकार बन के बाहर प्रकट भई है, और वो राधा के अलावा वाकू और कुछ नहीं अच्छा लग रहा हो आत्मरति के अलावा। पर आत्मरति के अलावा नहीं भी अच्छा लगतो होए, पर वाके साथ एक भक्ति सुंदरी ऐसी है कि जाके भीतर यदि वाकू कुछ ऑफर किया जाए तो तद हम भक्तिपहृतम अष्टामी प्रयतात्मना, वो मातानु मन रंजवा, क्योंकि वो भक्ति जो है वाकी मां बन के आवे है। क्यों मां बन के आवे है? यद्यद धियात उरुगाय विभावयंती तत्तद वपुः प्रणय से सदनुग्रहाय त्वं भावयोग परिभावित हृत्सरोज आस्य श्रुतेक्षित पथो ननुनाथ पुंसाम यद्यद धियात उरुगाय विभावयंती तत्तद वपुः प्रणय से सदनुग्रहाय। भक्ति में वो यशोदा की सामर्थ्य है कि भगवान को पैदा करे। For that reason I was telling that bhakti creates God in this sense, in the sense of Bhagwan, not in the sense of Paramatma, not in the sense of Brahma, because at this from, from the aspect of the Paramatma and Brahman, you are product of his Atmarati. But then when the Atmarati gets culminated into devotion, then you can create a God. And therefore God is our creation. We are not creation of God.
We are creation of Paramatma, we are creation of Brahman, because we are part and parcel of Brahman and Paramatma. That's a governing factor from which we are living, surviving, getting birth, dying, everything. That's where the difference lies. You follow the point? आयो ख्याल में? ये आखो सेटअप है। ये स्वस्वरूपार्थे प्रयोजिया कृत हुता जे संसार। कृत हुता जे संसार मन उनकी अवेयरनेस कहाँ की है, ये सारो इश्यू याको है। तो कौन से एस्पेक्ट की उनकी अवेयरनेस है, जा तरह की, की उनकी अवेयरनेस है, वह तरह की, की अवेयरनेस में ये ओरिएंटेशन वाको सिखाओ कि चाहे तुम कोई भी लेवल पे, कोई भी लेयर पे तुम्हारी अवेयरनेस काम कर रही हो, वाकु तुम ब्रह्म की लीला और स्वरूप को पार्ट कैसे बना सको, वाको ओरिएंटेशन ब्रह्म को, ब्रह्म के लीला या स्वरूप के ओरिएंटेड तुम कैसे हो सको हो। ये अनेक धर्म कहा प्रभु जी निगम ने अनुसार गिरिराज धरनो टाप ताल्यो श्री लक्ष्मण सुत निर्धार। ये आखी एक पोषण की कैसे ये अपने पोषक आचार्य ने पुष्टि जीव को पोषण किया है, वाकी एक मेथोडोलॉजी है जो यहाँ मैंने गोपाल दास जी अपने को समझा रहे हैं। ये छोटे छोटे पद हैं, कड़ियाँ हैं, पर इनमें जो बात कहना चाह रहे हैं वो अपने को समझनी पड़ेगी। वो नहीं समझेंगे तो अपन गोपाल दास जी के साथ इनजस्टिस करेंगे और वो अल्टीमेटली इनजस्टिस होगी गुसाई जी के साथ। If at all ये वार्ता सत्य है तो कि गुसाई जी के कृपा से ये गोपाल दास जी ने VALLABHAKHYAN गायो है, तो जब गोपाल दास जी के साथ अपन इनजस्टिस कर रहे हैं तो वो गुसाई जी के साथ इनजस्टिस कर रहे हैं। या तो कबूल करो कि गुसाई जी की कृपा से नहीं गायो, पर अपन समझ सकें कि VALLABHAKHYAN की एक कड़ी बांच के देखें ना, तो लगे कि सात बरस का बच्चा कभी इतना नहीं सोच सके, कभी इतना नहीं सोच सके। Theoretically it is not possible. जा तरह को और जा रूपाल गांव को गोपाल दास जी हैं, सात बरस का बच्चा इतनी नहीं सोच सके। ये तो कोई भीतर कोई बोले योऽन्तः प्रविश्य मम वाच इमां प्रसुप्तां संजीवयत्यखिल शक्तिधर स्वधाम्ना, वह तरह से कोई और भीतर से कोई और बोल रहा है, जो बोल रहा है वह के साथ इनजस्टिस नहीं होवे। या लिए अपने को गोपाल दास जी को पूरा सेटअप समझना पड़ेगा। वो लैंग्वेज क्या वापर रहे हैं, उनको भाव क्या है, उनकी अंडरस्टैंडिंग की और डिवोशन की डेप्थ क्या है, वो समझे बिना अपन खोटे खोटे मिस इंटरप्रिटेशन करेंगे ना तो तुम ठीक है, तुम अपने पानी पानी होते रहो, सांभलू छूते कहूँ ત્યાં तो थाय पानी पानी रे, पर वो हमें गोपाल दास जी को कुछ लेना देना नहीं है। मेक it sure. समझ में आई बात? वो अपनी प्रॉब्लम है, वो गोपाल दास जी की प्रॉब्लम नहीं है, वो पुष्टि मार्ग पुष्टि सिद्धांत की प्रॉब्लम नहीं है। ये अपने को वंस एंड फॉर ऑल समझना पड़ेगा। जहां तक पुष्टि सिद्धांत को सवाल है गोपाल दास जी के द्वारा वर्णित किए भय में, यह बात को कह के वो कह रहे हैं इसके स्कंध संख्या एक कहा पद श्री भागवत रसराज।
कहाँ से डिराइव किया है ये सब देखो। और यही लिए भागवत ने ये बात एक लेवल पे नहीं, मल्टीपल लेवल पे क्लियर करी है कि आखो जो रास पंचाध्यायी है वो आत्मा रामोप्यरी रमत है। सर्ग की लीला में भगवान ने, भागवत ने खुलासा कर दिया कि ये वाको रति रास है, आखी सृष्टि वाको रति रास है। अपन यो समझे कि गोपिकांत के साथ नाचनो रास है, दशम स्कंद में वो गोपिकांत के साथ नाचो है, पर सारी सृष्टि में रास को नायक वो ही है और सारी सृष्टि वाके इर्द गिर्द नाच रही है, क्योंकि वो सबके भीतर बैठे हुए परमात्मा वही तरह से सबके साथ बैठे हुए है और मल्टीपल लेवल पे बैठे हुए है, रास के वृत्त के भीतर भी बैठे हुए है और गोपीन के कंधा पे भी हाथ डाल के बैठे हुए है और नीचे ग्राउंड बन के भी बैठे हुए है। वो जो है वो, वो वह तरीके को फिनोमिना है जाको ऐसे वाकपति ने अपने प्रपोज किया है। वह में से अपने को अपनो स्वरूप वाको स्वरूप, यही लिए सिद्धांत मुक्तावली में गोसाई जी ने यह बात स्पष्ट करी है कि खुद को स्वरूप, भगवत स्वरूप और भक्ति स्वरूप तीनों की अवेयरनेस के साथ सेवा करनी है। जब ये तीनों की अवेयरनेस में कहीं फ्लक्चुएशन है तो कहीं ना कहीं कुछ न कुछ लफड़ा होएगो होएगो और होएगो। वो केयर कौन को लेनी चाहिए? प्रमाण पंथा को। मरीज नहीं लेगो ये केयर, ये केयर कौन लेगो? डॉक्टर को लेनी चाहिए, या डॉक्टर ने ली है पर वाह के नाम पे चढ़ने वाले दूसरे डॉक्टर नहीं ले तो बेचारा वो डॉक्टर क्या करे। <laughs> हॉस्पिटल तो खुल गई <laughs> और डॉक्टर हैं सब कोटा सिस्टम से भर्ती हो गए हैं। <laughs> कोटा सिस्टम से भर्ती हुए डॉक्टर उनको कैसे ट्रीटमेंट करनी नहीं पता है, कौन की ट्रीटमेंट करनी यही नहीं पता है, तो, तो कुछ भी बीमारी को कुछ भी रिजल्ट आ सके ना। आखिर प्रॉब्लम यहाँ हो गई है कि यहाँ कोटा सिस्टम हो गई है कि ये कोटा रिजर्व कोटा है, या मैं इतने डॉक्टर उनको तो एडमिट करना ही पड़ेगा, जितने बच्चे बालक पैदा हुए उतनी हवेली तो खोलनी पड़ेंगी, तो उतनी इतनी हॉस्पिटलें खुल रही हैं, वो कोटा सिस्टम है, सब डॉक्टर हैं हो रहे हैं, उनको खुद को ही नहीं पता है कि हमारा क्या रोग है और वहाँ को क्या रोग है और महाप्रभु जी के हॉस्पिटल की थेरापी की सिस्टम क्या है। प्रॉब्लम ये है आखिर स्वस्वरूपार्थे प्रोजिया कृत हुता से संसार राजकाजे जोड़िया जन उच्चावच नरनार। वो सेटअप में या हीरार्की में वह को कहाँ सेट करनो, कहाँ वह को प्लेसमेंट करनो, ये आखो इश्यू समझा रहे हैं। वो ऐसा ग्रंथ सर्वे रसरूप कीधा पोताने सिद्धांत, वह में सरस वचन उच्चार मात्र संशय नो परिहार। ये आखो सिस्टम जो है ये गोपाल दास जी बताना चाह रहे हैं, वो कोई दूसरी भलती सिस्टम नहीं बताना चाह रहे हैं, ये अपने को खास समझना चाहिए। मैं समझूं कि अपन एक दिन पिछड़ गए, इतना नहीं अब दो दिन पिछड़ गए, <laughs> पर ठीक है, जितना पोषण लीला में ये बात समझनी बहुत जरूरी है, नहीं तो, तो ब्लंडर हो सके है। या लिए पिछड़ गए तो हरकत नहीं, पर अपन पोषण लीला में अच्छे पुष्ट होना बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। समय आज तो नहीं कर सकेंगे अपन शुरू। My question to below referred, અનેક ધર્મ કયા પ્રભુજીએ નિગમને અનુસાર। What is the meaning of Nigam? Nigam means Ved. How to understand Nigam in this line? I have at length explained this. Nigamayati iti Nigaman. આપશ્રીએ કાલે કૃષ્ણ પરમાત્મા ભગવાન અને કૃષ્ણ વિશે ભેદ બતાવ્યો હતો. જો અંતર્ધ્યાન લીલા પછી પ્રભુ પ્રકટ થયા ત્યારના ત્રણ સવાલોના જવાબમાં પ્રભુએ પહેલા જે કહ્યું કે પરમાત્મા તરીકે પછી તો હું તમારા પછી તો હું તમારા રણમાં છું તે કહ્યું. તે શ્રી કૃષ્ણ તરીકે एक देखो, हाँ दादा भाई के हमारी सत्र चलते थे और एक महापुरुष आ गए नवरत्न के सत्र में। हम वहाँ सत्र में पढ़ा रहे थे कि भाई भगवान जो हैं वो तुम्हारे से पाप हो गए होगे तो अभी माफ करेंगे। उनने जिद पकड़ी कि पाप माफ नहीं करे। अब वो डिस्टर्बेंस हो रहे हो तो कान में मेरे, काय को खोटो लपू लगाना। मैंने सत्र चालू रखो, उनने अपने पास बैठे हुए को कहना शुरू किया कि ना એવું તો થાય જ નહીં, પાપ કરો તો માફ કરે જ નહીં। फिर भी मैंने ध्यान नहीं दिया, क्योंकि सत्र में हमारी डिसिप्लिन ऐसे थी कि जो भी कोई कुछ बोले वाकू तुरंत अटेंड करना, पर वो बोलने वालों मुझको डायग्नाइज करके पता तो कि कौन है। तो मैंने कहा अटेंड नहीं करने में ही सारे हैं, करने में ही सारे। अंत में क्या भयो कि जब सत्र पूरो भयो तो वो वाकू लेके मेरे सामने आ गयो, દો હવે ખુલાસો કરો, પાપ કર્યો હોય તો કેવી રીતે માફ કરે? મેં કે તમે પાપ કર્યો તમને કોઈ દિવસે ભગવાન માફ ન કરે. બોલે કહેતો તો કે નહીં? મેં કહા હા સાચી વાત છે, તમે પાપ કર્યો તમને કોઈ દિવસે ભગવાન માફ નહીં કરે. ખુશ હો ગયો. સ્વસ્વરૂપાર્થે પ્રોજિયા.
नवरत्न की चिंता चल रही है, चिंता कापी न कार्य निवेदितात्म भी कदापति। और आपको एक ही चिंता चल रही थी कि પાપ કર્યું હોય તો કોઈ દિવસે માફ ન કરે। તો મને કે વ્યાકુ એક સ્વરૂપ સમજા દેना चाहिए કે તમે પાપ કરો, મને કે તો કોઈ દિવસે તમને ભગવાન માફ નહીં કરે, ના કરે ને કે નહીં જ કરે, સમજી જાઓ તમે। બોલે હવે હવે સંતોષ થઈ ગયો। मैंने आपको ये थोड़ी कही कि कोई भी पाप करे तो माफ नहीं करे, तुम पाप करो तो माफ नहीं करे, क्योंकि तुम्हारा स्वरूप ही अब ऐसा मुझको समझ में आ रहे हो कि तु, तुमको पाप ही मजा आ रही है तो काय को माफ करेगा प्रभु। और खुश हो गए हो, वाकू माफ करो कहते तो दुखी हो जाते हो। <laughs> तो कोई कोई का स्वरूप ऐसे हो कि स्वस्वरूपार्थे प्रोजिया तो खुश हो जाए। हाँ બરાબર ને કે એકદમ બરાબર, તમે પાપ કરો કોઈ દિવસે તમને પ્રભુ માફ નહીં કરે। ભાઈ એ જ તો હું કહેતો હતો, બાબા સાચી વાત છે તમારી। સ્વસ્વરૂપાર્થે પ્રયોજ્યા કૃત હુતા જે સંસાર રાજ કાજે જોડિયા। भाई वाकई राजा ने ऐसे भी पैदा किए हैं मॉडल, उनको काय को व्यर्थ में स्वर्ग में भिजवाने को ठेका लेनो, उनको सीधी नरक की रास्ता बतानी ना कि भाई ये रास्ता नरक का, चल आनंद से जा, કોઈ દિવસે માફ નહીં કરે પ્રભુ, શા માટે માફ કરે? કઈ બેવકૂફ છે પ્રભુ કે માફ કરે? ऐसे कहना वाकू। ये आखो सिद्धांत है। सो अपने अपने स्वरूप को अर्थ आपको समझाना चाहिए, जाकू जैसी समझ में आवे। ये कहां से आया प्रश्न? अच्छा नेट पे आया या पढ़ना भाई क्या चाहिए, पढ़े नहीं जा रहे। अगर कोई गोस्वामी बालक जो महाप्रभु जी ने शर्त रखी है, कृष्ण सेवा परम वीक्ष्य दंभादि रहित नरम श्री भागवत तत्वज्ञम भजे जिज्ञासु राधरात, उसके विपरीत भागवत कथा को वृत्ति करने के लिए उसे करता हो, मंदिर चलाता हो, तो क्या जिन्होंने ऐसे बालक से ब्राह्मण समन लिया हो, क्या ऐसे ब्रह्म समन को सही समझना? ऐसी स्थिति में अगर महाप्रभु जी के अनुसार भगवत सेवा कोई करना चाहे तो उसको ब्रह्म संबंध दोबारा लेना पड़े। देखो बात ऐसी है कि बहुत सारे लव मैरिज में डाइवोर्स हो जाएं जो पूरी तरह से समझ के किए गए हुए, और बहुत सारे अरेंज मैरिज में पीछे से ख्याल आवे कि नहीं नहीं हमको यासु नहीं करना तो वासु करना, तो जबरदस्ती हमको शादी कर दी। तो वो एक वक्त वो गिरने वाला तो ना, स्काई लैब। हमारे किशनगढ़ में एक को ऐसा ज़बरदस्ती कोई की शादी कर दी थी, किशनगढ़ के पास कोई गांव में। तो वाकू जब ये पता चली कि स्काई लैब पढ़ने वाली है तो यानी कि अब इनफ is enough, अब तो पढ़ने वाली दुनिया खत्म होने वाली, पति को छोड़ के वो वाके दोस्त के पास चली गई। वो स्काई लैब तो पढ़ी नहीं, पीछे से सब छापान में छप गई बात कि ऐसा घोटाला हो गया। <laughs> अब यहाँ में ना तो कोई अरेंज मैरिज को सॉल्यूशन है, न कोई लव मैरिज को सॉल्यूशन है। मैरिज को सॉल्यूशन एक ही है कि निभी तो निभी, नहीं निभी तो नहीं निभी। अब ये जैसे पति पत्नी में होवे ऐसे ही गुरु शिष्य में भी होवे, निभी तो निभी, नहीं निभी तो नहीं निभी। कोई भी निभे कि नहीं निभे, सीधो सो सिद्धांत एक है कि महाप्रभु जी अपनो गुरु है। जासु निभ रही है तो भी महाप्रभु जी गुरु है, और जासु नहीं निभ रही है तो भी महाप्रभु जी अपनो गुरु है। एतन मार्गीय गुरुत्वम स्वस्मिन नैव नियच्छन्ताहु तदभावे स्वयं वापी। सो इन आइदर केस, निभ रही है तो और नहीं निभ रही है तो गुरु तो श्री महाप्रभु जी और महाप्रभु जी हैं। निभ रही है तो अच्छी बात है, अरेंज मैरिज भी निभ जाएगी, नहीं निभ रही है तो लव मैरिज भी नहीं निभेगी। तो वहाँ में ये सारे क्राइटेरिया बहुत गंभीर मुख नहीं लग रहे हैं। तुम ये देख लो कि निभ रही है कि नहीं निभ रही है, पर निभ रही हो तो भी महाप्रभु जी गुरु हैं, नहीं निभ रही हो तो भी महाप्रभु जी गुरु हैं। तो बहुत चिंता की बात नहीं है। और क्या है वो प्रश्न?
બ્રહ્મ પરમાત્મા ભગવાન કૃષ્ણ એક જ તત્વના અલગ અલગ પાસા છે જે આપે પ્રમેયમાં સમજાવ્યું, પણ ફળમાં એ સમજાવ્યું કે બ્રહ્મ લીલા સ્વરૂપ, પરમાત્મા અંતર અભિમુખ, ભગવાન સાહિત્યાદિ. આ તો સમજમાં આવ્યું, પણ એમાં બ્રહ્મ વગેરેમાં કોઈ કમ્પાર્ટમેન્ટ નથી, તો આ કઈ રીતે સમજવું? લીલાને સ્વરૂપ બ્રહ્મમાં કમ્પાર્ટમેન્ટ નથી તો એ કેવી રીતે સમજવું?
બ્રહ્મમાં બ્રહ્મના સ્વરૂપના એંગલથી કમ્પાર્ટમેન્ટ નથી, પણ બ્રહ્મ જ્યારે લીલા કરે છે ત્યારે કમ્પાર્ટમેન્ટ જ ઊભા કરે છે. પૃથ્વીના પૃથ્વીના જિયોગ્રાફિકલ એંગલથી કોઈ કમ્પાર્ટમેન્ટ નથી, પણ પોલિટિક્સની લીલા જ્યારે શરૂ થાય ત્યારે હિન્દુસ્તાન, પાકિસ્તાન, બાંગ્લાદેશ, ચાઇના દેશ, આ દેશ, તે દેશ, ઘણા બધા કમ્પાર્ટમેન્ટ ઊભા થઈ જાય છે, જેમાં વિઝા અને પાસપોર્ટ બંનેની જરૂરત પડે છે. એક્ઝેક્ટ એવી રીતે જે બ્રહ્મમાં સ્વરૂપમાં કોઈ કમ્પાર્ટમેન્ટ નથી, પણ લીલામાં જે કમ્પાર્ટમેન્ટ થાય છે એને કારણે પાસપોર્ટ, વિઝા બંનેની જરૂરત પડશે એક કમ્પાર્ટમેન્ટ બીજા કમ્પાર્ટમેન્ટમાં જવું હોય તો. કેમ કે કોઈ જ્ઞાન માર્ગની યાત્રા થશે, કોઈ કર્મ માર્ગની યાત્રા થશે, કોઈ ભક્તિ માર્ગની યાત્રા થશે, કોઈ પ્રવાહ માર્ગની યાત્રા થશે, કોઈ અધપપાતની યાત્રા થશે. એષૌ એવ સાધુ કર્મ કાર્યતિ યમ ઉર્ધ્વ મુનિનિશતિ, એષૌ એવ અસાધુ કર્મ કાર્યતિ યમ અધો નિનિશતિ. તો ઘણા બધા એમાં <laughs> પોલિટિકલ બાઉન્ડ્રીઝ ક્રિએટ થઈ ગઈ છે અને એ બધી પોલિટિકલ બાઉન્ડ્રીના કમ્પાર્ટમેન્ટ છે છે ને છે લીલામાં, which we cannot deny. આપણે જો માયા ન માનતા હોઈએ તો બ્રહ્મની લીલાથી આ બધા કમ્પાર્ટમેન્ટ થયા છે, તો એ બધા કમ્પાર્ટમેન્ટ છે, બ્રહ્મમાં નથી, પણ લીલાને કારણે બ્રહ્મમાં કમ્પાર્ટમેન્ટ થયા છે. જેમ પૃથ્વીમાં કમ્પાર્ટમેન્ટ નથી, પણ પોલિટિક્સને કારણે કન્ટ્રીઝના આ બધા કમ્પાર્ટમેન્ટ થયા છે અને તે કમ્પાર્ટમેન્ટમાં આપણે જીવ્યા વિના છૂટકો જ નથી. यहाँ रखें, कल अपन जल्दी करेंगे और आज अपन अब दो आख्यान पिछड़ गए, तो कल से कल कम से कम कल जो जल्दी करें ना, हाँ तो छः बजे करें तो दो आख्यान नहीं तो भी डेढ़ आख्यान तो अपन अच्छी तरह से कर सकेंगे। तो रविवार अपने हाथ में एक और अच्छा है, तो वादिन भी दो आख्यान हो जाए तो शायद तो कॉप अप हो जाएगा। और मुझको पता है कि यूँ भी कंप्लीट नहीं होने वाला तो, तो व्यर्थ में पोषण लीला को काय को ड्रॉप करनी पूरी पर्सपेक्टिव देखे बिना, या लिए मैंने ये विस्तार किया। आश्रय को पद गान करके यहाँ को अपन आज पूरा करेंगे। दृढ़ चरणन केरो भरोसो, दृढ़ चरणन केरो, श्रीवल्लभ नख चंद्र छटा बिन, सब जग माझ अंधेरो भरोसो, दृढ़ इन चरणन केरो। साधन और नहीं या कली में, जासो होए निवेरो। सूर कहा कहे द्विविध आंधरो, बिना मोल को चेरो भरोसो, दृढ़ इन चरणन केरो।